नज़स्का दोस्तों, डेट है आज की 3 दिसंबर 2019 और स्वागत है आपका एक्टोरियल डिसकेसन में नज़र डाल लेते हैं कौन से आर्टकल आज हम डिसकेस करने जा रही है पहला आर्टकल हम डिसकेस करेंगे AIDS के खिलाफ लडाई से समदित उसके बाद हम इंडिया सिलंका रिलेशन्स के बारे में जो आर्टकल है उसे डिस्कस करेंगे नीचे हम आर्टकल डिस्कस करेंगे टेलिकॉम सेक्टर से सम्मदित दूसरे पेस पे देखो यहां पर आर्टकल है करतारपूर कोरिडूर से सम्मदित कुछ जो important points बोले जा रही है इस आर्टकल में वो इस परकार से है जादर लोगों ने विरोद किया है करतारपूर कोरिडूर का कि इससे पाकिस्तान खालिस्तान मुव्मेंट को फिर से बढ़का सकता है लेकिन देखो एक दूसरी पिक्चर भी है चंडिगर्ट से लेकर लहोर तक एक ट्रेड कोरिडूर इस्टाबलिश किया जा सकता है मतलब पाकिस्तान के पंजाब और इंडिया के पंजाब के बीच फ्री ट्रेड एग्रिमेंट हो अब आपके मन में आया होगा यह कैसे पोसिबल है फ्री ट्रेड एग्रिमेंट तो दोनों देशों के बीच साइन होता है प्रोविशिस के बीच साइन नहीं होता है तो आठिकल में कहा जाता है GET यानि General Agreement on Trade and Tariff में इस चीज़ का provision है कि दोनों साइड के पंजाब के बीच free trade area establish हो सकता है अगर देखो ऐसा होता है तो trade relations दोनों देशों के बीच बढ़ जाएंगे scope देखो दोनों देशों के बीच trade का है आल्मोस्ट 37 billion dollars है लेकिन trade होता है सिरफ 2-3 billion dollars है अभी जब से आजकल 37 को ineffective बनाये गया है पाकिस्तान ने सभी तरह के ties को इंडिया के साथ suspend कर दिया है उससे पहले इंडिया ने भी पाकिस्तान से इंपोर्ट होने वाले माल पर custom duty को increase कर दिया था तो पाकिस्तान के तरफ से जो आधकवाज को promote किया जाता है उसकी वज़े से जो trade ties है वो बढ़ नहीं पाते हैं लेकिन अगर बढ़ जाते हैं trade ties अच्छे रहते हैं इंडिया और पाकिस्तान के बीच तो देखो पाकिस्तान के हुपर हम एक pressure डाल सकते हैं जैसे दोनों साइड के पंजाब के बीच trade अच्छा होता है तो पाकिस्तान के पंजाब में जो businessmen हैं उनको फाइदा होना start होगा और वो सरकार पर दवाब डालेंगे पाकिस्तान की सरकार पर कि आप इंडिया के साथ रिष्टे अच्छे कीजिए ताकि जो trade होता आ रहा है वो होता रहे अगर पाकिस्तान का इंडिया के साथ trade होता है दोनों पंजाब की हम बात कर रही हैं तो पाकिस्तान में रोजगार के अफसर पैदा होंगे तो वहां के लोग भी मांग करेंगे कि आप trade को और ज़द़ पर्मोट कीजिए तो इससे एक peace constituency पैदा होगी जो की इंडिया और पाकिस्तान के बीच peace establish कर सकती है ऐसा आर्टिकल में बोला जाता है चलिए discussion स्टार्ट करते हैं सबस्वे बले important article AIDS के खिलाफ लड़ाई से सम्मधित हैं आप JS Paper 2 के इस topic से आर्टिकल को relate कर सकते हों ये आर्ट के लिखा गया है के स्रीनाथ रेड़ी के द्वरा देखो sustainable development goal 3.3 जो है वो कहता है 2030 आते आते AIDS, TB, malaria जैसी बिमारियों को खतम करना है और इस दिशा में विभिन देशों ने काम करना स्टार्ट कर दिया है UN AIDS UN की ये एक leading agency है जो HIV के अगेंस्ट लडाई को coordinate करती है और इसके लिए देखो यह एड़ी को जड़ से खतम करने के लिए एक strategy भी launch की गई है 1990-90 प्रिलीम में ये question पूछा जा सकता है कि 1990-90 strategy किसे समदीत है AIDS को खतम करने से समदीत है क्या है ये strategy ये strategy देखो ये है 2020 आते आते ये ensure करना है कि वर्ड में जिन भी लोगों को AIDS है उन में से 90% लोगों को पता हो कि हां हमें AIDS है और उन में से 90% लोगों को anti-retroviral therapy मिले ये देखो drugs का एक combination होता है जिसे AIDS को suppress करने के लिए इस्तमाल किया जाता है तो मतलब जितने लोगों को पता है कि हमें AIDS है उन में से 90% लोगों को anti-retroviral therapy मिले और जिनको anti-retroviral therapy मिले उन में से 90% लोगों में जो HIV virus है वो suppress हो जाए ये ensure करना काम है 1990-90 strategy का और ये कब तक ensure किया जाने का प्लान है 2020 आते आते देखो 1990-90 strategy या फिर जो भी step से लिये गए AIDS को खतम करने के लिए उनका मकसद ये है कि नए cases जो है वो कम detect हो और AIDS की वज़े से जो death हो जाती है वो ना हो इस दिशा में जो काम किया गया है पिछले 20 सालों में ताफी अच्छा काम किया गया है विविन देशों ने अपनी commitment शो की काफी सारे देशों ने पैसा दिया AIDS को खतम करने के लिए NGOs भी सामने आए विविन international organizations भी सामने आए health infrastructure को develop करने पर focus किया गया और awareness फिलाई के इड़ के बारे में civil society ने भी important role play किया AIDS के खिलाफ लड़ाई को successful बनाने के लिए और इसका result काफी अच्छा निकला यहाँ पर देखो result क्या निकला 2000 से लेके 2018 के बीच HIV infection के cases में काफी ज़्यादा कटोती आई देखो data आपको याद रखने का हो सकता नहीं है वैसे यहाँ पर दिया हुआ है 37% new HIV infection कम हो गए 2000 से लेके 2018 के बीच में और इसी time span में death जो होती थी HIV virus की वज़े से वो 45% तक कम हो गई क्योंकि उनको anti-retroviral therapy दी जाने लगी काफी सारी नई effective drugs भी बनी और वो easily भी available होने लगी HIV patients तग जिसमें इंडिया की generic drugs की जो industry है उन्होंने भी एक important role play किया public financing भी हुई और private financing मतलब सरकार ने भी पैसा दिया AIDS के खिलाफ रडाई में और private companies दूसरे जो individual या फिर corporate groups NGOs उन्होंने भी पैसा दिया और पहले देखो AIDS के साथ एक stigma attach हो जाता था मतलब जिनको AIDS होता था society उनको ख्राब दिश्टी से देखा करती थी लेकिन जारुटा पैदा हुई world में अब उन लोग को बहुत ज़्यदा stigma से नहीं देखा जाता है मतलब एक rights based approach अपनाई गई AIDS के खिलाफ लडाई में तभी इतने ज़्यादा successful results सामने आए लेकिन देखो अब आप ध्यान से सुनियेगा अब article का second aspect स्टार्ट होता है पिछले 20 सालों में तो अच्छे results सामने आए लेकिन अब धील बरती जा रही है AIDS के खिलाफ लडाई में इसलिए indicators जो पहले अच्छे सामने आ रहे थे आज के समय में situation उतनी ज़्यादा positive नहीं दिखती है फिर से कुछ figures की साइटा से ये show करने की कोशिज की जाती है कि 20 साल पहले जिस हिसाब से progress हो रही थी आज उस हिसाब से progress नहीं हो रही है 2018 खतम होते होते 79% ऐसे लोग जिनको AIDS हैं उनको पता लग गया है कि हमको AIDS है और उनमें से 62% की treatment हो रही है और उनमें से 53% ऐसे हैं जिनमें वारस को suppress कर दिया गया है मतलब 1990-90 का जो target था उससे अभी हम काफी दूर हैं और 2020 तो देखो अगले ही साल है 1990-90 की बजाए अभी तक हम पहुंचे हैं 79, 62 और 53 इसके रावा देखो 2018 में 7,070,000 HIV affected persons की death हो गई आल्मोस्ट 17,070,000 केसी सामने आए HIV infected persons के अभी सिरफ देखो 19 देश ऐसे हैं जो 2030 के sustainable development goal के target को achieve कर सकते हैं इससे समन्दित बाकी जो देश हैं वो दूर दूर तक इस target को achieve करने के करीब नहीं है काफी सारी regions ऐसे हैं जिन्होंने improvement show की हैं जैसे Eastern और Southern Africa लेकिन Eastern Europe जैसे regions में अब ज़्यादा केसी सामने आ रही हैं HIV infected persons के और देखो की people में केसी सामने ज़्यादा आते हैं की people जैसे sex workers transgender persons homosexual men इन में HIV होने की संभावना ज़्यादा रहती हैं तो Eastern Europe में की people में HIV केसी ज़्यादा सामने आ रही हैं जो की एक चिंता की बात है अब आपके मन में आया होगा की आखिरकार ऐसा क्या हुआ की 21 वे स्ताबदी के सुर्वांती सालों में काफी progress हुई HIV को खतम करने के दिशा में लेकिन अब उतने अच्छे results नहीं सामने आ रही हैं अब progress काफी कम हो गई है reasons देखो काफी है सबसे पहला reason एक complacency develop हो गई की हाँ अब तो धिरे-धिरे AIDS के खिलाफ जो लड़ाई है हम जीत रहे हैं तो जितनी political sport या फिर financial sport various stakeholders से मिल रही थी वो sport मिलना कम हो गई और दूसरा देखो पहले तो ज़्यादा focus AIDS पर था लेकिन अब focus एक साथ काफी ज़्यादा बिमारियों पर है focus ज़्यादा AIDS पर था लेकिन अब focus दूसरी बिमारियों पर भी है इस वज़े से भी resources जो हैं पहले की अपेक्सा करत कम allocated हैं AIDS को खतम करने के लिए next reason survival rate देखो improve हुई हैं क्योंकि effective drugs develop हो गई हैं तो जितना डर AIDS का पहले लोगों को हुआ करता था आज उतना डर नहीं हैं क्योंकि आज इस परकार की sense prevail हुई है कि AIDS का भी इलाद संभव है इसलिए जो seriousness पहले AIDS को लेके थी साइद उतनी seriousness नहीं है और देखो किस परकार के risk हो सकते हैं AIDS की वज़े से उस मामले में एडुकेट नोलेज जो जनता के पास होनी चाहिए वो एडुकेट नोलेज नहीं है क्योंकि देखो जब HIV परभावित करता है तो फिर उस में cardiovascular disease का जो खत्रा है वो भी बढ़ जाता है एंटी retroviral therapy दी जा सकती है ये बात सच है लेकिन anti-retroviral therapy ठीक नहीं करती टूबर क्लोसिस को anti-retroviral therapy mental जो health disorder हो जाता है उसका भी इलाज नहीं करती मतलब HIV अगर इंफेक्ट करता है तो इसकी वज़े से और बहुत सारे गंबीर तरह के disease हो सकते हैं इस वज़े से AIDS को prevent करना बहुत ज़दा जरूरी है अब देखो specifically इंडिया की बात करते हैं इंडिया का experience positive रहा है 2005 से लेके 2017 के बीच AIDS की वज़े से जो death होती थी उसमें 71% की कटोती हुई और 2001 एक तीन में हर 10,000 में से 38 लोग HIV infection से परभावित होते थे अब ये आंकड़ा घटके हो गया है 22 आज के समय में इंडिया में आलमोस्ट 21,40,000 के आसपास लोग ऐसे हैं जो HIV से infected हैं और records शो करते हैं आलमोस्ट हर साल 87,000 ने केसी सामने आते हैं HIV infection के और 69,000 AIDS related deaths होती हैं इंडिया में 9 states में HIV infection की जो rate है वो ज़्यादा है कौन से खास करके देखो North East के राज्या हैं मिजोरम में हर 10,000 में से 204 लोग HIV infected हैं जैसा हमने पहले डिसकस किया इंडिया में अभी फिलाल 21,40,000 लोग HIV infected हैं जिन में से 8.7 lakhs महिलाएं हैं कुछ राज्या हैं जैसे आसाम मिजोरम में घालय उत्राखंड यहां पर annual new infections पहले की अपेक्सा करत ज्यादा हुए हैं वैसे देखो इंडिया में national AIDS control program है AIDS को खतम करने के लिए और ये program काफी effective भी थाबित हुआ है focus किया गया है कि mother to child transmission ना हो AIDS का इसके अलावा pre-exposure profileics इसमें क्या होता है key people जैसा हमने पहले discuss किया था transgenders, sex workers और homosexuals इन में देखो AIDS के होने की संभावना ज़्यादा होती है खत्रा ज़्यादा होता है ज़्यादा vulnerable होते हैं ये लोग तो ये अगर पहले से ही एक tablet लें तो HIV को prevent किया जा सकता है और उसके बाद post exposure pre-filex मतलब ये पता लग गया है कि AIDS हैं तो उसके बाद जो tablet ली जाती है ये भी एक effective साबित हुआ है AIDS related death को कम करने की दिशा में और सबसे last में है male circumcision इसमें क्या होता है man के private part की जो four skin है उसे remove कर दिया जाता है तो कहने का मतलब है ये जो techniques effective साबित हुई है HIV infection और AIDS related deaths को कम करने के लिए वैसे देखो आज HIV virus strains की काफी ज़्यादा जो varieties हैं वो infect करती हैं persons को इस वज़े से एक effective vaccine का develop हो पाना मुश्किल साबित हो रहा है और सिरफ technical innovation से काम नहीं चलेगा पहले जो methods effective साबित हुए थे HIV को कम करने के दिशा में उन्हें फिर से अपनाना होगा जैसे देखो political sport, financial sport, community engagement ये methods काफी ज़दा effective साबित हुए थे और इन पर अगर फिर से focus किया जाता है तो AIDS के खिलाफ जो लडाई हैं वो जीती जा सकती हैं ये पूरा article हमने discuss किया AIDS के खिलाफ लडाई से समधित चलते हैं आगे next article आप देखो India और सिलंका relations के बारे में हैं आप GS paper 2 के इस topic से article को relate कर सकते हो context आपको पता है राश्टरपती जो हैं सिलंका के नए बने हैं गोटबाया राजपक से ये भारत की यात्रा पर आये राश्टरपती बनने के बाद ये इनकी पहली foreign विजिट थी और इस foreign विजिट के दुरान उन्होंने भारत के प्रधामंतरी मोदी को भी invite किया सिलंका में यात्रा करने के लिए उनका ये बोलना था कि अगर प्रधामं इंडिया और सिलंका की जो हिस्ट्री है वो कितनी complicated हैं कितनी interlinked हैं interlinked और complicated कैसे देखो simple सी बात है हमारे देश में तमिलाडू में तमिल्स रहते हैं और तमिल मायनेटीज में हैं सिलंका में तो काफी आरोप लगते हैं कि तमिल मायनेटीज के ऊपर अत्याचार होता है सि civil war हुआ उसमें भी बहुत सी atrocities हुई तमिल मायनेटीज के ऊपर तो उसकी आवाज तमिलाडू में सुनाई देती हैं और पूरे इंडिया में सुनाई देती हैं इस परकार से दोनों देशों की जो हिस्ट्री है वो आपस में interlinked हैं तो इसलिए गोटबया राजबक्से ने लेके सबसे बड़ा जो concern है वो यह हैं सिलंका के northern पार्ट में और eastern पार्ट में जहां पर तमिल्स रहते हैं उन एरियास को autonomy दी जैसा सिलंका ने पास्ट में वादा किया हैं दूसरा concern इंडिया का यह हैं सिलंका को लेके Chinese investment काफी ज़्यादा बढ़ती जा रही हैं सिलंका मे चाइना ने हमबन दोता पोर्ट को lease पे हांसिल कर लिया है कोलंबो हार्बर डवलप किया और इवन सिलंका की military engagement भी चाइना के साथ काफी तेजी से बढ़ रही हैं और दूसरी तरफ इंडिया के projects को आसानी से clearance नहीं मिलता सिलंका में मतलब इंडिया जो चाहता है जिस परक से और जब कि कुछ issues ऐसे हैं जिनकी वज़े से सिलंका को भी इंडिया से सिखायते हैं जैसे देखो 2015 में जब elections conduct हुए थे तो महेंदर राजय पक्से की हार हुई थी उस में आरोप ये लगाया था महेंदर राजय पक्से ने कि इंडिया की intelligence agencies ने मुझे हराने का काम किया ज जैसे हमारी sovereignty का violation कर रहा है इंडिया लेकिन देखो article में कहा जाता है future में इंडिया और सिलंका के relations के improve होने का काफी scope है अभी कुछ समय पहले आपको याद होगर सिलंका में bomb blast हुए थे eastern day के मौके पर almost 250 लोग के जाने चली गई थी और ISIS ने इस हमले की जिम्मदारी ली थी देखो जो perpetrators थे इस attack के जिन्होंने इस attack को अंजाम दिया था उनके इंडिया में भी connections थे इंडिया के साथ link था तो कहने का मतलब साफ है कि इंडिया और सिलंका आपस में corporate कर सकते हैं Islamic state से निपटने के लिए और terrorism के खिलाफ लडाई को जीतने के लिए 400 million dollars की development aid के अलावा इंडिया ने extra 50 million dollars की aid देने का वादा किया शिलंका को परधामंतरी मोदी ने ये भी कहा कि इंडिया और सिलंका की जो security है वो indivisible है देखो ये 50 million dollars की attract aid दी गई थी ना ये security परपजिस के लिए दी गई थी और परधामंतरी मोदी ने ये कहा भी सही कि द दोनों देशों को जादा cooperation करना चाहिए security insure करने के लिए तो अब देखो नया रजीम मतलब नए जो राश्टरपती बने हैं सिलंका के ये कैसे काम करेंगे साफ हो जाएगा कुछी दिनों में जिन projects पे India progress चाहता है जैसे ट्रिन कुमाली में project है मटाला एरपोर्ट का project है इन projects को लेके इंडिया जल्दी progress चाहता है जल्दी जल्दी clearance मिले इन projects को और दूसरी तरफ ये भी देखना होगा कि चाइना का कर्ज काफी ज़्यादा है सिलंका के ऊपर मतलब चाइना को बहुत सारे पैसे लेने हैं सिलंक इंडिया को इन चीजों से डर लगता है इंडिया चाहता है कि चाइना से आने वाली जो investment है उसे सिलंका regulate करें और चाइना को जो पैसे लोटाने हैं उसको ठीक से manage के जाएं ऐसा नहीं कि अपनी जो important ports या फिर airports हैं उनको lease पर दे दे चाइना को सिलंका और चाइना future में उन ports को और airports को military purposes के लिए इस्तिमाल कर दे तो देखना ये होगा नया regime या नया राश्टरपती कैसे चाइना के कर्ज को manage करते हैं और चाइना की investment को regulate करते हैं देखो एक concerning चीज यानि एक challenge ये भी है नया जो राश्टरपती है उन्होंने ये कहा था चुनाव परचार में कि वो सिलंका में northern और eastern पार्ट को ज़्यादा autonomy नहीं देंगे मतलब जहां पे tamils और muslims ज़्यादा रहते हैं उनको autonomy नहीं देंगे development पर ध्यान होगा वैसे देखो कहने में तो ये बात अच्छी लगती है लेकिन काफी समय से मांग चल रही है northern और eastern पार्ट में हमें autonomy दी जाए ताकि हम ज़्यादा खुद से अपने आपको govern कर सकें ऐसा वादा past में सिलंका ने इंडिया से भी किया है 13 जो amendment है अब अगर नए राष्ट्रपती इस दिशा में आगे नहीं बढ़ते हैं तो ये एक tension का विशय हो सकता है इंडिया और सिलंका relations में लास्ट में conclusion में एक बात ये बोली जाती है वार तो देखो खतम हो गया है इंडिया और सिलंका और लिट्टे के बीच लेकिन peace establish होने में लंबा समय लग जाता है healing यानि वार की वज़े से जो घाव आते हैं उनको भरने में लंबा समय लग जाता है और सिलंका की नई सरकार को उसी दिशा में काम करन होगा तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिसकस किया इंडिया और सिलंका रिलेशन्स के बारे में चलते हैं आगे नेश्ट आर्टिकल टेलिकॉम इंडिस्ट्री से संबंदित हैं आप जीयस पेपर टू के इस टोपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हों ये आर्टिकल लिखा गया है असोग जुझुझुण वाला के द्वारा देखो अर्ली 1990s में फूर एग्जेंपल 1991,92,93,94 उस में हमार देश में सिरफ 7 मिलियन यानि 70 लाग के आसपास टेलिफोन्स थे और नए कनेक्शन को प्राप्ट करने में वेटिंग टाइम था 7 साल से लेकर 8 साल तक क्योंकि उस में लैंड लाइन टेलिफोन को इंस्टाल करने की कोश्ट काफी ज़्यादा थी इसलिए टेलिफोन कनेक्शन कम थे और एवरेज रेवेंड्यू पर यूजर भी काफी ज़्यादा कम था तो टेलिकॉम जो इंडस्ट्री है वो धीरे धीरे ग्रोह हो रही थी लेकिन बाद में वाइरलेस टेलिफोनी इंटोड्यूस हुई मतलब मुबाइल फोन्स इंटोड्यूस हुए मुबाइल फोन्स के इंटोड्यूस होने की वज़े से जो कैपिटल कोश्ट थी वो काफी ज़्यादा कम हो गई, टेलीफोन एफोर्डेबल हो गए, उनको इंस्टाल करना आसान हो गया, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट भी आने लगी, ताकि ज़्यादा ज़्यादा प्रोफिट कमाया जास के इस बिजनस में, चुकि देखो उस समय टेलीगोम डेंस्टी इंडिया में बहुत ज़ल नहीं थे, टेलीफोन कनेक्सेंस कम थे, तो इंटरनेशनल कंसल्टेंट्स को भी ये लगता था कि इंडिया की मार्किट में पैसा कमाने का स्कोप काफी ज़्यादा है, 1995 में क्या हुआ, सरकार ने पहली बार स्पेक्ट्रम की निलामी की प्राइवेट प्ल ज़्यादा मेहंगे टेलीफोन कनेक्सेंस नहीं लगवाना चाहते थे, मतलब इंडिया की मार्केट में स्कोप था, लेकिन इंडिया के कस्टमर्स तभी अट्रेक्टिड होते थे, अगर उनको चीज अफोर्डिबल लगती, और बोली लगा दी गई थी, इंटरनेशनल कंस कि हमने जो बोली लगाई है, उसका पैसा हमें ना देना पड़े, तो 1999 में अटल बिहरीवाजपी परधानमत्री बनते हैं, उनको भी बोला गया कि देखो, स्पेक्टरम को पर्चेज करने के लिए बोली बहुत ज़दा लगा दी गई है, टेलिकॉम प्लेयर्स के द्वारा और इतना पैसा वो नहीं चुकास केंगे, और आपके सामने दो रास्ते हैं, या तो उनको जो पैसा देना है, उसे आप कम कर दीजिए, revenue sharing कर लीजिए उनके साथ, कि जितना आपकी कमाई होगी, उसका एक हिस्सा सरकार ले लेगी, ताकि license fees उनको ना देनी पड़े, जिसके ना बढ़ पाए, तो अटल विहरीवाजपई ने काफी सूजबूज बड़ा फैसला लिया, उनको ये ऐसास हो गया था, कि भारी बरकम बोली तो लगा दी गई है, टेलीकूम प्लेयर्स के द्वारा, गौर्मेंट को तो इससे फाइदा होगा, लेकिन वो फेल हो जाएंग और टेलीकूम डेंस्टी हमारे देश में नहीं बड़ सकेगी, तो 2001 में सरकार ने रेवन्यू शेरिंग का मोडल साइन कर लिया, इन टेलीकूम कंपनीज के साथ, आप भारी भरकम लाइसेंस फीस मत दीजिए, आप रेवन्यू को शेयर कर लीजिए, ये काफी बोल्ड डिस उसी समय फेल हो जाती, उसके बाद क्या हुआ, जैसे देखो रेवन्यू शेयर होने लगा, तो टेलीकूम कंपनीज फिर से थ्राइव करना स्टार्ट हो गई, और टेलीकूम डेंस्टी हमारे देश में बढ़ने लगी, 2003 आते आते हमारे देश में 300 मिलियन टेलीफोन लाइ यह खुश थे, यह ज़्यादा जाना ही नहीं चाहते हैं, तो उस समय सरकार को फिर से लगा कि रूवल एर्याज में भी टेलीफोन को ले जाना बहुत ज़्यदा जुरूरी है, तो रेवेन्यू शेयर बेसिस पर ही उस समय नए प्लेयर्स की एंट्री हुई, जैसे रिलाइ देना पड़ा था टाटा को, डुकोमो को, यह एक मेजर रीजन था जिसकी वज़े से साइरस मिस्तरी और रतन टाटा के बीच डिस्प्यूट आ गया था, खेर वो एक अलग कहानी है, कहने का मतलब यह है, जब यह नए प्लेयर्स आए, तो रोल एरियास में टेलिकॉम डें स्पेक्ट्रम के लिए निलामी करना स्टार्ट कर दिया, और 2013 में क्या हुआ, 2300 से लेके 2500 मेगा हर्ट्स बैंड के लिए गोर्मेंट ने स्पेक्ट्रम की निलामी की, अब देखो यह जो स्पेक्ट्रम का बैंड था, 3G के लिए स्टूटेबल था नहीं, और 4G टेक्नोज समद्री टेक्नोजी को डवलप करने के लिए, लेकिन बाद में जो रिलाइंस जीओ है, इसने टेलिकॉम इंड़स्ट्री को पूरी तरह से हिला कर रख दिया, आल्मोस्ट फ्री बेसिस पे, सीम बेसिना इनोंने स्टार्ट कर दिया, फ्री कोल्स, फ्री वीडियो कोलिंग, तो इन सब चीजों से बाकी जो पहले इस्टाबलिश पेर्स है, उनको काफी त्यादा नुक्सान हुआ, जैसे एटल, वोड़ाफोन और आइडिया, अभी वो कोशिस कर ही रहे थे कि कैसे रिलाइंस जीओ का मुकाबला किया जाए, उससे पहले सुप्रिंग कोड का एक वर जाल सा आ गया, क्या हुआ, क्या था वो वर्डिक्ट, इससे समदी देखो एक आटकल भी हमने पहले डिसक्रस किया था, देखो 2001 में रेवेन्यू सेरिंग का जो एग्रिमेंट साइन हुआ था, सरकार का टेलिकॉम कंपनी के साथ है, उस कॉंट्रेक्ट के इंटर्प्रेटे उससे किराया आएगा, आपने कहीं और इंवेस्ट्मेंट की है, वहाँ से आपको डिविडेंट प्राप्त होगा, प्रोफिट होगा, आपने मुबाइल हैडसेट को बेचा है, उससे भी आपको रेवेन्यू प्राप्त होगा, तो ये भी आपको सरकार के साथ शेर करना चाहिए सरकार के साथ और सरकार को भी ये बात समझनी चाहिए, कॉंट्रेक्ट में थी चलो ये बात मान लिया, लेकिन टेलिकॉम कंपनी ने हैडसेट बेचे हैं, उन्होंने कहीं और इन्वेस्टमेंट की हैं, वहाँ से रेवन्यू प्राप्त हो रहा है, या फिर बैंक में एक लाग क्रोड से ज्यादा पैसा सरकार को देना पड़ेगा, ये तो बैंक्रफ्ट हो जाएंगी, और हमारे देश में एक टेलिकॉम कंपनी रह जाएगी, रिलाइंस जीओ, मोनोपॉली देखो, ना तो कस्टमर्स के लिए बढ़िया है, ना ही सरकार के लिए बढ़िया ह मोनोपॉली नुक्सान दायक साबित हो सकती है, इसलिए सरकार को चाहिए कि कोई सोलूशन निकाले, फिलाल अभी टेलिकॉम सेक्टर में जो स्ट्रेस चल रहा है, एक सोलूशन ये हो सकता है कि सुपरिंग कोट ने फाइन इंटरस्ट और पैनल्टी भी लगाई है, मतलब ये जो पैसा देना है एक्स्टर सरकार को, उस पे इंटरस्ट भी देना होगा, प्रिंस्पल के साथ साथ इंटरस्ट भी देना होगा, फाइन भी देना होगा, तो सरकार ये स्टप ले सकती है कि टेलिकॉम कंपनी के लिए इंटरस्ट यानि ब्याज को माफ कर दे, फाइन क ये fail होने से बच जाएं, bankrupt होने से बच जाएं और हमारे देश में digitalization जो काफी तेजी से हो रहा है वो होता रहे क्योंकि देखो development के लिए digitalization का होना बहुत ज़रा जुरूरी है इसलिए सरकार को कुछ board steps लेने होंगे telecom industry को संकट से उबारने के लिए तो ये हमने पूरा article discuss किया telecom industry से समदी और हमारी आज की इस discussion में इतना ही है आज हमने तीन issues को discuss किया Thank you, thank you very much for discussion